हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब लोग? एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक चटपटी सी और हेल्दी सी सब्ज़ी लेकर। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। आज की recipe है काचर और लोइये की सब्ज़ी, यानी कि काकड़ी और लोइये की सब्ज़ी। तो हमने यहाँ पर एक काकड़ी ले ली है, इसको मैंने कट कर लिया है छील कर। अब ये लो, जो लोइये हैं, जिसे छोटा मतीरा भी कहते हैं, कच्चा मतीरा, इसको भी हम इसके ऊपर का जो छिलका है इसको हटा लेंगे और इसकी छोटे छोटे पीसेस में टुकड़े कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहें और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा, आपको तभी पता चलेगा कि हमने आज ये जो चटपटी सी हेल्दी सी सब्ज़ी कैसे बनाई है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेते हैं एक कढ़ाई। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं इसको। बिल्कुल ही सिंपल है और बिल्कुल आसान है। और ये जब अभी खेतों के अंदर ये खूब आई हुई हैं और मार्केट में भी खूब आई हुई हैं, खेतों में ये लगी हैं अभी इस वक्त। तो हमारे तो ये बाज़ार से आई है, लेकिन आप इस वक्त खेतों में भी ये लगी हुई हैं। तो बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई के अंदर हम डाल देते हैं ऑयल। तो ऑयल हम अपने घर में जो भी यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं। तो हम अपने घर में सरसों का यूज़ करते हैं, इसलिए मैंने सरसों का ऑयल लिया है एक चम्मच के करीब। तो हम ककड़ी की सब्ज़ी बना रहे हैं तो इसमें ज़्यादा तेल की हमें ज़्यादा आवश्यकता नहीं है।
तो ऑयल हमारा अच्छा सा गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर मैंने डाल दिया एक चम्मच के करीब जीरा।
एक चम्मच तेल में ही हमारा बढ़िया सा बनकर तैयार हो जाएगा।
जीरा भी अच्छा सा गोल्डन हो चुका है हमारा।
तो अभी आप देख सकते हैं, बस हमें इसको इतना ही गोल्डन करना है, ज़्यादा गोल्डन नहीं करेंगे। तो अभी जीरा भी अच्छा सा गोल्ड हो चुका है। अब इसके अंदर हम डाल देते हैं जो हमने ककड़ी कट कर करके रखी थी, उस ककड़ी के पीसेस को हम इसके अंदर ऐड करेंगे और उसको अच्छा सा फ्राई कर लेंगे, क्योंकि ककड़ी जल्दी सॉफ्ट होती है, वो जल्दी ही बन जाती है।
ऑयल अच्छा सा गर्म हो चुका है और अब इसको हम डालेंगे एक चम्मच के करीब जीरा। जीरे को अच्छे से चटकने देते हैं।
तो इस बात का आप ध्यान रखें कि जो ककड़ी है वो थोड़ी टाइट होनी चाहिए, क्योंकि जो टाइट होगी तो वो थोड़े फ्राई होते होते हमारे ज़्यादा वक्त नहीं लेगी और वो जो एकदम सॉफ्ट हो जाती है और उससे जो सब्ज़ी है वो बिल्कुल मिक्स हो जाएगी, घुल जाएगी। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। तो आप देख सकते हैं जीरा भी हमारा अच्छा चटक के तैयार हो चुका है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ वो ककड़ी जो हमने पहले से ही कट करके रखी हुई थी और एकदम बड़े बड़े पीसेस में कट किया मैंने, क्योंकि जब ये मिक्स होती है तो आधे से ज़्यादा घुल जाती है और घुलने की वजह से हमारे पीसेस हैं बिल्कुल छोटे छोटे रह जाते हैं। इसीलिए मैंने इसके बड़े बड़े पीसेस डाले हैं, क्योंकि जब ये हम चलाएंगे फ्राई करेंगे तो ये आधे से ज़्यादा इसमें घुल जाएगी, क्योंकि ये बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं और खट्टे खट्टे होते हैं, मीठे भी होते हैं, इनकी खट्टी मीठी सब्ज़ी बनती है। तो मैंने इसको डाल दिया है। साथ ही में जो हमने ककड़ी, जो हमने लोइये लिए थे उनको भी मैं छील लेती हूँ और छीलने के बाद में उनके भी पीसेस को हम इसमें ऐड कर देंगे और उसको अच्छा सा फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि हमने जो ये recipe है वो कैसे बनाई है।
और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो में बने रहें। और आज की जो एक ककड़ी और लोए की सब्जी यानी कि कच्ची मतीरी की सब्जी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पे जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें। तो देख सकते हैं ककड़ी हमारी डल चुकी है। अब ककड़ी को भी अच्छी तरीके से फ्राई करते रहेंगे और इसको फ्राई करने के बाद में हम कुछ मसाले इसमें ऐड करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आज की जो सब्ज़ी है इसमें हम लहसुन और प्याज का यूज़ नहीं कर रहे हैं क्योंकि श्रावण मास का महीना चल रहा है और इसमें व्रत भी आते हैं और श्रावण के मास के अंदर जो लहसुन प्याज नहीं खाते हैं वो इस तरीके की हेल्दी सब्ज़ी बनाकर खा सकते हैं। तो हम ये देखिए मैंने यहाँ पर लहसुन प्याज का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है और बहुत ही हेल्दी सी और बढ़िया सी हमारी recipe बनकर तैयार होगी, खाने में बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो देखिए इसको हल्के हाथों से हम इस तरीके से कर रहे हैं, नहीं तो ये जो क्या है कि बिल्कुल सॉफ्ट होती है तो ये टूट जाते हैं, टूटने की वजह से सब्जी में मिक्स हो जाएंगे पूरे अच्छी तरीके से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हल्दी पाउडर डाल दिया है, आधा टेबल स्पून नमक डाल दिया है स्वाद के अकॉर्डिंग, लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे एक चम्मच के करीब, धनिया पाउडर एक चम्मच के करीब। बस हमें इसमें यही मसाले ऐड करने हैं, ज़्यादा नहीं करेंगे कुछ भी। तो ये देखिए मैंने मैंने इसके अंदर चारों मसाले डाल दिए। अब इसको अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें पानी वगैरह की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ग्रेवी अपने आप ही इसमें बन जाएगी जैसे जैसे अच्छे से मिक्स होंगे। सॉफ्ट तो ये होते ही हैं तो इसे पकने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। और अभी हमने जो कच्ची मतीरी के जो टुकड़ों को लिए थे हम वो भी इसमें ऐड कर देते हैं और उसको भी ऐड करने के बाद में बहुत ही अच्छी हमारी जो ये सब्जी है कच्ची मतीरी की और काकड़ी की बनकर तैयार होगी। तो फ्रेंड्स वीडियो में बने रहें और अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। और ये देख सकते हैं कितनी शानदार हमारी जो ये सब्जी बनकर तैयार होगी। जितनी फ्रेंड्स देखने में सुंदर लग रही है उतनी खाने में भी टेस्टी बनेगी। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और श्रावण के महीने में ऐसी हरी हरी सब्जियां खानी चाहिए सभी को। तो देख सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है सब्जी का कलर, देखिए कितना प्यारा आ चुका है फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छी और शानदार सब्जी बनकर तैयार होगी। तो फ्रेंड्स सब्जी को हम कर लेते हैं अलग बर्तन में सर्व और मिलते हैं एक ऐसी ही सिंपल सी आसान सी recipe के साथ Laxmi kitchen. तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की लोए की और ककड़ी की सब्जी आपको कैसी लगी। Thank you.